हेलो एवरीवन आज मैं आप लोगों के लिए एक बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आई हूँ नार्किसिस्ट के ऊपर, और वो है नार्किसिस्ट triangulation. ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है और अगर आप नार्किसिस्ट के साथ रहते हैं तो आपको ज़रूर इससे सामना करना पड़ सकता है। आ, तो मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी कि नार्किसिस्ट triangulation होता क्या है। सबसे पहले बात तो ये है कि अगर आप नार्किसिस्ट के साथ रहते हैं और नार्किसिस्ट कभी भी दो लोगों को साथ में नहीं देख सकता, उसको हमेशा दो लोगों को साथ में देख के बहुत ही प्रॉब्लम होती है और अपनी अंदर की इनसिक्योरिटी उसकी बाहर आ जाती है। आ, सबसे पहले आगे वीडियो बढ़ाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसे सब्सक्राइब कर लें और लोगों के साथ शेयर करें जो भी कोई नार्सिसिस्ट के साथ या टॉक्सिक रिलेशनशिप्स में है। और एक बात मैं और आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि अगर आप कोई नार्सिसिस्ट के साथ हैं, नार्सिसिस्ट पर्सनालिटी डिसऑर्डर वाले किसी पर्सन के साथ डील कर रहे हैं, तो प्लीज़ किसी एक अच्छे नोन साइकोलॉजिस्ट को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि मैं अपने अनुभव से ये सारे वीडियो बना रही हूँ तो हो सकता है ये आपके काम आए। परंतु अगर आपने इसको और ज़्यादा समझना है और सही राय लेनी है या और कुछ समझना है तो आपको एक साइकोलॉजिस्ट के पास ज़रूर जाना चाहिए। तो हम शुरू करते हैं टॉपिक नार्सिसिस्ट triangulation. मुझे उम्मीद है आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया होगा चैनल। तो अब हम शुरू करते हैं अपना टॉपिक। नार्सिसिस्ट triangulation आखिर होता क्या है? Triangulation मतलब ट्रायंगल बनाना। जैसे कि आप देख सकते हैं फ़ोटो में भी ट्रायंगल बना हुआ है, उसमें एक तरफ नार्सिसिस्ट है सबसे ऊपर और नीचे है पर्सन वन और दूसरी तरफ है पर्सन टू। तो नार्सिसिस्ट ऐसा कुछ काम करता है कि दोनों लोगों के बीच में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए या वो कुछ इस तरीके कुछ उनके बीच में वो बिल्कुल भी एक दूसरे को देखना पसंद भी ना करें और दोनों के दोनों मिलके नार्सिसिस्ट का काम करें। तो नार्सिसिस्ट कभी भी, जैसे कहते हैं डिवाइड एंड रूल पॉलिसी, लोगों को बांटो और राज करो, तो ये नार्सिसिस्ट जो है बहुत अच्छे से इस चीज़ को लगाते हैं और बहुत इसके बहुत बढ़िया से इसको इस्तेमाल करते हैं इस पॉलिसी को। तो सबसे पहले वो क्या करते हैं, वो दोनों लोगों की बिहेवियर को दो लोग होंगे जो भी उनके साथ, उनको चाहे वो उनके अपने बच्चे हों, चाहे उनके बच्चों के बच्चे हैं और उनकी वाइफ हैं या हस्बैंड हैं, या बच्चे या नाती या ग्रैंड पेरेंट्स, ग्रैंड सन्स हैं, ग्रैंड चिल्ड्रन हैं, या कोई भी उनके अड़ोसी पड़ोसी, वो किसी भी दो लोगों को साथ तो देख ही नहीं सकते। उनके अगर आसपास दस लोग होंगे तो दस लोगों के पांच ग्रुप्स बने होंगे और दोनों आपस में लड़ाई कर रहे होंगे और कोई भी जना किसी से भी बात नहीं करेगा।
तो नार्सिसिस्ट क्या करते हैं, नोटिस करते हैं बिहेवियर सबका नेचर कि किसको किससे बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, कैसे लड़ाया जा सकता है। उसके बाद वो उनके, उनको पुट डाउन, सेकंड पॉइंट होगा पुट डाउन करना शुरू करते हैं। एक जने को वो पुट डाउन करते हैं, एक जने का वो की वो इंसल्ट करना शुरू कर देते हैं और एक जने की वो नहीं करते हैं। तो उसमें क्या होता है, जिसकी और उसके बार बार जिसके, जिसको नीचे करते हैं उसको बार बार दूसरे आदमी की उसकी उसकी तारीफ़ करते हैं या कुछ ऐसा सिचुएशन बनाते हैं जिससे एक जने को लगता है कि इसके दूसरे के होने की वजह से मुझे ज़्यादा परेशानी सुननी पड़ रही है, नार्सिसिस्ट मुझे ज़्यादा सुना रहा है। फिर वो उन दोनों के बीच में जेलसी डालता है, यानी कि जलन की भावना उत्पन्न करता है। एक को वो कुछ और देगा, एक को नहीं देगा, या एक को बोलेगा अरे वाह कितना अच्छा काम कर रहा है, दूसरे को बोलेगा ये तो कुछ नहीं कर रहा है, उससे सीखो। या कभी एक बच्चे से बोलेगा अरे मुझे तो उस उसके साथ ज़्यादा अच्छा लगता है बात करना, तुम्हारे साथ तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो इस तरह से वो जलन की भावना को उत्पन्न करना शुरू करेगा, जेलसी डालेगा, थर्ड पॉइंट। फिर वो फेवरेटिज्म खेलेगा, मतलब वो एक जने को फेवरेट बना लेगा। ऐसा लगेगा जैसे एक जने के वो साइड है और उसकी उसकी, उसको सब हरकतें पसंद आ रही हैं, वो उसे बहुत पसंद कर रहा है। वो एक फेवरेटिज्म शुरू हो जाएगा। वो फेवरेटिज्म उसके अपने बच्चों में भी होता है, ग्रैंड चिल्ड्रन में भी होता है, और जो भी उसके आसपास रह रहे होते हैं उसमें होता है। फेवरेटिज्म खेलना शुरू कर देता है, उससे एक जना चिढ़ जाता है बहुत अच्छे से और वो उसके मन में जलन की जलन की भावना, जेलसी की भावना शुरू हो जाती है। इसके बाद शुरू होता है मिसअंडरस्टैंडिंग। अभी उसने अच्छे से कंफ्यूजन बहुत सारी क्रिएट कर दी है, मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो चुकी हैं, तो मिसअंडरस्टैंडिंग शुरू हो जाती है और किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा होता है, बस सब एक दूसरे से लड़ाई करना शुरू कर देते हैं और एक दूसरे को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देते हैं। और आ, कई बार जो जो फेवरेट वाला होता है वो नार्सिसिस्ट का इनेबलर का काम करना भी शुरू कर देता है और वो नार्सिसिस्ट के सारे काम करना शुरू कर देता है और दूसरे जने को, चाहे उसका अपना ही भाई बहन हो, उसको नुकसान पहुँचाना भी शुरू कर देता है। तो ये सब बड़ा ही सोची समझी नीति होती है नार्सिसिस्ट के लिए। बहुत आसान है ये सब करना, वो एक मशीन की तरह और लोगों को सामान की तरह उपयोग करता है, तो उसके लिए बड़ा आसान हो जाता है कि किस तरीके से वो एक जने किस तरीके से वो लड़ाई करवाए कि सारा सब कुछ उससे फ़ायदा हो जाए। अब जो फेवरेट है वो उसका अपना खास हो गया, वो उसको हर बात बता रहा है, उससे हर चीज़ पूछ रहा है, और जो जिसको उसने कम किया हुआ है वो उसके सारे काम कर रहा है। तो अल्टीमेटली सारा फ़ायदा नार्सिसिस्ट का हो रहा है और लोग आपस में लड़ाई कर रहे हैं। तो अच्छा खासा उनकी आपस में लड़ाई कर रहे हैं और दोनों को ये समझ नहीं आ रहा है कि लड़ाई कराई नार्सिसिस्ट ने है। तो नार्सिसिस्ट के सामने, क्योंकि दोनों के बीच में उसने इतना ऊपर नीचे कर दिया है। तो ये है नार्सिसिस्ट triangulation और ये एक बहुत अच्छी टेक्निक है नार्सिसिस्ट के लिए। और आप जानते हैं डिवाइड एंड रूल पॉलिसी तो बहुत आराम से यूज़ की जा सकती है दो लोगों के बीच में लड़ाई कराने के लिए, और उसका फ़ायदा हमेशा तीसरे आदमी को होता है। तो इसलिए कभी भी नार्सिसिस्ट के पास कोई भी रहता हो तो उसको बहुत अवेयर रहना चाहिए कि आखिर ये हो क्या रहा है, और बिना बात के, बिना किसी की बातों में आए लड़ाई बिल्कुल भी ये मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं करनी चाहिए। बट ये आसान नहीं है क्योंकि वो बहुत शातिर होता है नार्सिसिस्ट और कोई इमोशन से उसे कोई मतलब नहीं होता, वो दूसरों के इमोशंस और इस तरह के कंडीशन क्रिएट कर देता है कि दूसरा आदमी अच्छे से कंफ्यूज हो जाता है। तो I hope आप लोग को ये टॉपिक पसंद आया होगा और इस तरह के बहुत सारे टॉपिक Narcissist के ऊपर और टॉक्सिक रिलेशनशिप्स के ऊपर मैं लाती रहूँगी। और आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें सबके साथ। एंड नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मेरी तरफ से बाय।